सभी विद्यार्थियों का एक बार शानदार से स्वागत आपका, अभिनंदन। और हम बात कर रहे हैं विषाणु का संचरण। देखिए, विषाणु का जो संचरण है ये एक महत्वपूर्ण टॉपिक है आप लोगों के लिए, एक अच्छा सा टॉपिक है। और किस प्रकार से फैलता है, सजीवों के संपर्क में आने से इसका संचरण होता है। हम जब भी कोई कोशिका, जब भी कोई सजीव कोशिका होती है और वह वायरस के संपर्क में आ जाती है, वायरस के किसके, वायरस के संपर्क में आती है, तो विषाणु वहाँ पर वृद्धि कर जाते हैं। आपको ये ध्यान होना चाहिए। उसके साथ साथ में अब आपको कुछ नोट्स भी बनाने हैं, तो मैं यहाँ पर आपको वैसी ही फीलिंग दूंगा जैसे आप क्लास में लिखते हैं बैठकर। तो आप लिखिए विषाणुओं का संचरण, हेडिंग डालना विषाणुओं का संचरण। संचरण में लिखिए विषाणुओं का किसी भी जीव जंतु, विषाणुओं का किसी भी जीव जंतु में प्रवेश संचरण कहलाता है। प्रवेश संचरण कहलाता है, संचरण कहलाता है। नेक्स्ट लिखिए विषाणु जल, मृदा, वायु इत्यादि माध्यम से फैलता है। विषाणु जल, मृदा, वायु इत्यादि से फैलता है। यानी जो विषाणु हैं वो जल से, वायु से और किससे, मृदा से फैलते हैं। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो वायरस पानी से फैलते हैं। बहुत सारे वायरस ऐसे हैं जो किससे फैलेंगे हमारे पास में, जो ऐसे वायरस भी हैं जो वायु से फैलेंगे। तो ये बहुत एक महत्वपूर्ण वाली बात होती है कि इनसे इनका संचरण होता है। वायरस, कुछ ऐसे वायरस होते हैं जिनसे हमें आर्थिक, जिनसे हमें क्या होता है, आर्थिक लाभ होता है, या उनसे हम हानि भी कह सकते हैं। यानी कि आर्थिक महत्व जो है वो हमें पढ़ना होगा। जीवाणुओं का, सॉरी, विषाणुओं का क्या आर्थिक महत्व है ये हमें जानना होगा। विषाणुओं का आर्थिक महत्व हमको जानना होगा। तो लिखिए विषाणु, विषाणु मनुष्यों के लिए आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण होते हैं। विषाणु मनुष्यों के लिए आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण होते हैं। महत्व इज इक्वल टू क्वेश्चन में लिखना हानि प्लस लाभ। यहाँ पर हमको लाभ भी होगी और हानि भी होगी। जैसे गंगा जल, क्या लिखोगे, जैसे गंगा जल, है ना, क्या लिखोगे, जैसे गंगा जल। गंगा जल भी क्या करती है, देखिए गंगा जल जो आप लोगों ने देखा होगा कि गंगा जल में किसी भी प्रकार का पानी खराब नहीं होता है, लंबे समय तक रहता है फिर भी पानी खराब नहीं होता है। इसलिए गंगा जल हम यहाँ पर एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है गंगा जल। तो लिखिए इसमें गंगा जल, गंगा जल में लिखिए सामान्य पानी में बैक्टीरिया उत्पन्न हो जाते हैं, लेकिन सामान्य पानी में बैक्टीरिया उत्पन्न हो जाते हैं लेकिन गंगा जल में बैक्टीरिया उत्पन्न नहीं होते, क्योंकि जीवाणुभोजी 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 पाए जाते हैं, क्योंकि जीवाणुभोजी पाए जाते हैं। अब जीवाणुभोजी क्या करेंगे, उन बैक्टीरिया को या उन जीवाणुओं को, जीवाणु को क्या कर देते हैं, नष्ट कर देते हैं। जीवाणुभोजी क्या करेंगे, उन बैक्टीरिया को नष्ट कर देंगे। तो विषाणु के बारे में हमने पढ़ लिया। कुछ वायरस ऐसे होते हैं जो जितने भी कीड़े मकोड़े होते हैं उनको भी क्या करेंगे, भक्षण करने का काम करते हैं। क्या करते हैं, उनका भक्षण करने का काम करते हैं। जो विशेष प्रकार के फसल को नष्ट करने वाले होते हैं, जो बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जो फसल को नष्ट करते हैं, उनमें भी ये ही वायरस क्या करते हैं, उनका भक्षण कर लेते हैं। तो बताइए, ये आर्थिक रूप से लाभ हुआ कि नहीं हुआ कि जीवाणु भोजी जो है वो जीवाणु को खा जाते हैं, जिससे गंगा जल के अंदर बैक्टीरिया उत्पन्न नहीं हो रहा और उसमें सड़न नहीं लग रही है। उसी प्रकार जो कीट हैं उनका भक्षण करने का भी काम कौन कर जाता है, ये वायरस कर जाते हैं। तो इस प्रकार से आर्थिक महत्व है। लेकिन हम जानते हैं दोस्तों कि जिस प्रकार से किसी चीज़ का कोई आर्थिक महत्व होता है, उसी प्रकार से उसकी कोई ना कोई हानि भी अवश्य होती है। तो अब वायरस की कुछ हानियां हैं जिनके बारे में आपको जानना होगा। देखिए यहाँ पर कौन-कौन सी ऐसी बीमारियां हैं जिनको आपको समझना होगा। हाँ, मैं यहाँ पर एक आपको ट्रिक लिख रहा हूँ, उससे याद होगा, क्योंकि अपनी क्लास का नाम ही हिंट है, तो मैं यहाँ पर हिंट के बारे में ही बात करूँगा। आ, क्या हिंट दे रहा है आपको, तो हिंट आपके पास में आएगा कि देखिए, कई बार क्या होता है कि कहते हैं, आप लोगों ने सुना होगा कि हीरे की कद्र जो होती है वो जौहरी को होती है, बाकी सब लोग उसे पत्थर का टुकड़ा ही समझते हैं। हो सकता है आपके साथ में ही ऐसा हो रहा हो कई बार कि आप बहुत अच्छे बेहतरीन टीचर हों, बहुत अच्छी तरह से तैयारी करने वाले हों, लेकिन आपको मौका नहीं मिल रहा हो। तो देखिए ऐसी परिस्थिति में आप ये मानिए कि आपके लिए एक एडवांटेज है, आपको पढ़ने का ज़्यादा टाइम मिल रहा है और आप एक अच्छी से तैयारी कीजिए, कहीं ना कहीं सिलेक्शन आप में ही छुपा हुआ है। तो हीरे की जो खोज है, या सॉरी मैं कहूँगा हीरे की जो परख है, परख किसको होती है, जौहरी को होती है। हीरे की परख किसको होती है, जौहरी की होती है। और हीरा जब जौहरी के पास जाता है तो जौहरी उसको क्या करता है, चमकाता है। और कैसा चमकाता है, तो बहुत खास चमकाता है। आप जो चमकाते हो उसकी तुलना में जौहरी ज़्यादा अच्छी ढंग से चमका पाएगा, ये हम बात जानते हैं। क्योंकि गाड़ी को अगर सर्विस सेंटर पर ले जाएंगे तो वो अच्छे ढंग से सर्विस कर पाएगा हमारी तुलना में। और एक टीचर के पास में जाने पर आपको एक अच्छी संगत मिल पाएगी, एक अच्छा अध्ययन मिल पाएगा जो आप पढ़ते हो। तो मुझे बताओ, जो पॉलिश अच्छी कौन करेगा, खास पॉलिश कौन करेगा, तो खास पॉलिश कौन करेगा, जौहरी करेगा। तो देखो क्या याद रखना है, हीरा चमका दे खास, है ना, हीरा चमका दे खास, किससे, पॉलिश कर, पॉलिश कर। देखिए हीरे का हो जाएगा हमारे पास में हिपेटाइटिस, हिपेटाइटिस। देखो हिपेटाइटिस भी वापस दो प्रकार का होता है, हिपेटाइटिस ए और हेपेटाइटिस बी। ये आगे जाके अपन पूरा का पूरा इसकी तीसरी यूनिट है और तीसरी यूनिट अपने को पूरी पढ़नी है, तो आप बेफिक्र रहिए। चमका दे कच्चा आ रहा है मतलब चेचक, आपको ध्यान होगा एडवर्ड जेनर ने इसके टीके की खोज करी थी, है ना, बहुत ही शानदार चीज़ थी एडवर्ड जेनर। खास का यहाँ पर क्या आएगा, खसरा, खस खसरा, है ना। पोलिश का क्या आएगा, पोलियो, पोलियो। क्या शब्द था, हीरा चमका दे खास, पॉलिश कर। भले आप इसको उल्टा पुल्टा याद रख सकते हैं कि हीरे को पॉलिश करके खास चमका दे या हीरा चमका दे खास पॉलिश कर। तो इस प्रकार से आप जब इसमें भी एक कुष्ठ रोग आता है, कुष्ठ रोग लेप्रेसी के कारण होता है ये, है ना। तो याद रखना कि आपको हीरा का हिपेटाइटिस, चमका दे का चेचक, खास का खसरा, पोलियो और कुष्ठ, यही टॉपिक आपको आगे जाके मिलेंगे और आपके एग्जाम में बहुत कारगर सिद्ध होने वाले हैं। कि वो प्रश्न क्या पूछेगा, वो आपको रिटर्न प्रश्न पूछेगा कि निम्न में से कौन सा रोग पोलियो जनित है, सॉरी वायरस जनित है, निम्न में से कौन सा रोग जीवाणु जनित है, निम्न में से कौन सा रोग कवक जनित है, ऐसे प्रश्न पूछ सकता है वो। तो इसमें आपको नाम ढूंढने होंगे, हेपेटाइटिस है तो विषाणु जनित, जीवाणु जनित, पोलियो जनित या सॉरी प्रोटोजोआ जनित, इस तरह से वो प्रश्न पूछ लेगा। चेचक है, खसरा है, पोलियो है, है ना, कुष्ठ रोग है, इसके कारक कौन है, तो ये सारी चीज़ें हैं। एडवर्ड जेनर के बारे में, टीकाकरण के बारे में सबसे ज़्यादा प्रश्न बनते हैं कि सबसे पहले टीकाकरण की खोज किसने की, तो एडवर्ड जेनर ने करी थी। तो ये कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जो आपको अगले की जो अगली इकाई आएगी उसमें पढ़ना होगा। तो आपको ध्यान क्या रखना है, हमारे पास में यूनिट नंबर एक जो थी जिसमें हमको क्या-क्या पढ़ना था, यूनिट नंबर एक में जहाँ तक आप मुझे ध्यान है, सिलेबस जहाँ तक बताया जा रहा है आपका, नेट पे यही दे रखा है कि आप लोगों को सिलेबस में आप लोगों को यही दिया गया है, है ना, सिलेबस आपको यही दिया गया है। जीवाणु शोध और कारक, वायरस, खसरा, rabies, AIDS, H I V AIDS सबसे महत्वपूर्ण, ये भी एक पॉइंट दे रखा है एच I V AIDS. तो ये देखिए आप लोगों के पास में जो आ रहा है, एक तो चेचक है, एक पोलियो है, हेपेटाइटिस है दे रखा है, खसरा है, स्वाइन फ्लू है, एड्स है। Swine flu H one N one कारक ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। तंबाकू मोजेक वायरस है और फैलने वाले मोजेक के लिए तंबाकू मोजेक वायरस, ये सब पादप जनित रोगों के अंदर पढ़ना है, तो ये अपने को कहीं ना कहीं आर्थिक रूप से हानि पहुंचा रहा है, तो ये भी महत्वपूर्ण है। तंबाकू मोजेक वायरस है, भिंडी का पीली शीरा रोग है, ये भी पढ़ना है आपको। और ये सब आलू मोजेक वायरस, आलू का पोटेटो मोजेक वायरस जो होता है, ये रोग, ये भी इसमें एक महत्वपूर्ण है। यानी कि तीसरी यूनिट जो है जीवों में होने वाले रोग, वो काफ़ी महत्वपूर्ण सिद्ध होगी आप लोगों के लिए, वो आपको बहुत ध्यान से पढ़ना होगा। और मैं पूरा का पूरा यहाँ पर सिलेबस हालांकि कंप्लीट भी करूँगा आपको।
तो ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी। वायरस के अंदर हमने क्या क्या पढ़ा, आज वापस एक बार रिपीट कर देता हूँ मैं आपको। फर्स्ट यूनिट में मैंने आपको क्या क्या कराया है। पहली जो यूनिट गई थी उसके अंदर लेक्चर एक से लेकर के दस के बीच में है, यूट्यूब पे अवेलेबल है और आप आराम से देख सकते हैं। हर एक पहलू को मैंने छुआ है इसमें, हर एक पॉइंट को मैंने टच करने की कोशिश करी है इसमें। और अब कुछ हम, मैंने पहले ही कहा है कि कुछ अच्छे से प्लान कर रहे हैं क्लास के लिए, सब क्लासेस इसमें अवेलेबल हो जाए, तो प्लानिंग जारी है आप लोगों के लिए। एक से दस तक के वीडियो सारे देख लीजिए तो आपको याद हो जाएगा। दूसरी चीज़, अगर आपको लगता है कि इसमें कोई टेस्ट रखा जाए तो हम लाइव टेस्ट की तैयारी में हैं, तो आप तैयार रहिए। मैं एक डेट दे दूंगा, आप कितना पढ़ा है आपने उस दिन लाइव देख लेते हैं। हाँ पूरा, क्योंकि एक पूरी एडिटिंग की टीम चाहिए होती है और आप जानते हैं इतना करने के लिए टाइम होना चाहिए और वो टाइम ही नहीं है। तो सबसे पहले एक से दस यूनिट, एक से यूनिट फर्स्ट के लिए आप एक से दस लेक्चर जितने भी हैं मेरे वो देख लें, उससे आपको पूरा वन यूनिट में कहूँगा कि हंड्रेड एंड टेन परसेंट, एक सौ दस परसेंट मेरी गारंटी कंप्लीट हो जाएगा, तो बहुत अच्छे से हो जाएगा। दूसरी आपके पास में जो थर्ड यूनिट है, सेकंड यूनिट में अभी ड्रॉप करूँगा, इसमें बीच में थर्ड यूनिट पे पढ़ेंगे अपन। और थर्ड यूनिट के अंदर जीवाणु और विषाणु से होने वाले रोग ही हैं जो अपने को पढ़ना ही है, वही याद रखेंगे। न्यू कुत्ता करता है प्ले डीजे पे, निमोनिया है, कुष्ठ है, तपेदिक है, हैजा है, है ना, कुत्ता करता है डीजे पे। और दूसरा हम याद रखेंगे पुलिस को कर दे खास करके चमका दे खास, हीरा पुलिस करके चमका दे खास। ये कुछ ट्रिक्स हैं, उनके आधार पर सारे का सारा अपने को सिलेबस पढ़ना है। अगर आपको लगता है कि कहीं ना कहीं वीडियो में दम है, हमें अच्छे ढंग से समझ में आ रहा है, तो एक काम कीजिए, आप लाइक करें ना करें, आप शेयर ज़रूर कर दें। सब्सक्राइब करना आपका खुद का चैनल है, अगर लगता है कि उपयोगी सिद्ध हो सकता है तो उसे छांट लेना चाहिए, क्योंकि जो चीज़ उपयोगी हो उसे अपने पास रख लेनी चाहिए, जो उपयोगी नहीं हो उसे त्याग देनी चाहिए। तो अगर आपको लगता है कि इसमें दम नहीं है और इसको हमें नहीं पढ़ना है इस चैनल से, तो आप सब्सक्राइब करने की कोई ज़रूरत भी नहीं है। लेकिन अगर आपको लगता है कि कभी कोई वीडियो काम का आ सकता है तो ऐसी परिस्थिति में आप इसे चुन सकते हैं, अपने संग्रहालय में इकट्ठा कर सकते हैं। कोशिश रहेगी आप लोगों के लिए कुछ और बेहतर करने का, हम लगातार प्रयास में हैं कुछ नया करने का। सिलेबस आपका ऑनलाइन मेरे सामने दिख रहा है और मैं आप लोगों को यही कह रहा हूँ, बहुत जल्दी हम टेस्ट सीरीज़ लेके हाजिर होने वाले हैं आप लोगों के लिए। तब तक आप बहुत अच्छे से पढ़िए। अगर आपको कोई दिक्कत होती है, कोई समझ में नहीं आता, कोई परेशानी होती है, मेरे व्हाट्सअप नंबर है nine nine two eight five four four nine eight nine. Hi hello मत भेजिए, तस्वीरें मत भेजिए, लेकिन अगर आपको भेजना ही है कुछ तो भेजिए वाई टी, फिर स्पेस दीजिए, फिर लीजिए आप आर टी यानी कि REET, फिर स्पेस लीजिए, फिर आपका जो भी नाम है, रामलाल, श्यामलाल, मोहनलाल, मोहम्मद, जो भी कुछ नाम है वो सब इसमें लिख दीजिए और उसके बाद में मुझे इस नंबर पर व्हाट्सअप कीजिए और उसके बाद में जो भी मेरे से बन सकेगा नोट्स के लिए या आपके पीडीएफ के लिए या आपके वीडियो के लिए, वो आप तक पहुंचाने की अवश्य कोशिश होगी। एक से दस तक के वीडियो में आपको यूनिट नंबर एक कंप्लीट कराने की कोशिश करिए। हालांकि स्लो हैं हम बहुत, लेकिन बहुत जल्दी अच्छी पकड़ लेंगे। जय हिंद, जय भारत।